हाय फ्रेंड्स, मैं मुश्ताक, आप देख रहे हैं MQ Tech Guru। पिछली video में हमने स्लाइडर बार के बारे में जानकारी हासिल की थी। इस वीडियो के अंदर हम जानकारी हासिल करेंगे स्नैक बार, जो कि यहाँ पर भी आप देख रहे हैं। ये नॉन विजिबल कंपोनेंट है और विजिबल भी फ्रेंड्स, बट हम इसे स्नैक बार को हम यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं तब ये यहाँ पर स्क्रीन पर आपको नहीं दिखेगा। जैसे कि मैंने यहाँ पर स्नैक बार को ड्रैग एंड ड्रॉप किया हुआ है, बट यहाँ पर कोई विजिबल अनविजिबल का ऑप्शन भी नहीं है और ना ही हमारी स्क्रीन पर स्नैक बार दिख रहा है। मैंने फ्रेंड्स वीडियो लंबी ना होने की वजह के लिए मैंने एक बटन भी ले लिया है, जो कि जल्दी ही हमें प्रोसेस करने में आसानी होगी। तो फ्रेंड्स, इसके लिए हम सबसे पहले ब्लॉक्स के अंदर जाएंगे। नॉर्मली कुछ ब्लॉक्स का इंट्रोड्यूस मैंने अपनी पिछली ब्लॉक्स इंटर इंटरफेस के अंदर आपको बताया था। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम स्क्रीन वन के नीचे हमारा जो बटन हमने ड्रैग एंड ड्रॉप किया था उसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ से हम ले लेंगे when click do. इसके बारे में भी मैंने आपको वीडियो के अंदर बताया था, पीछे ब्लॉक्स वाली वीडियो में आप देख सकते हैं। तो एक ये ब्लॉक यहाँ पर लिया मैंने और उसके बाद में स्नैक बार के अंदर गया और स्नैक बार के अंदर शो मैसेज को ड्रैग एंड ड्रॉप यहाँ पर कर दिया। अब फ्रेंड्स, बचा ये एक ब्लॉक्स, ये मैंने टेक्स्ट में से लिया है। इसके बारे में भी कुछ जानकारी या फिर इसका इंट्रोड्यूस मैंने पिछली एक वीडियो में कराया था जिसका नाम है ब्लॉक्स। तो फ्रेंड्स, यहाँ से मैंने ये लिया और इसके अंदर मैंने हेलो लिख दिया। अब फ्रेंड्स, चलते हैं डिज़ाइनर के अंदर और यहाँ पर आपको कुछ ही ऑप्शंस मिलते हैं, बैकग्राउंड, बटन कलर, ये आप जानते ही हैं, और डायरेक्शन, इसके बारे में मैं अभी बताऊंगा, बट टेक्स्ट कलर के बारे में भी आप जानते ही हैं। अब फ्रेंड्स, ये मैंने इस तरीके से ब्लॉक इस्तेमाल किया ताकि जब भी बटन पर क्लिक हो तब स्नैक बार के अंदर जो मैसेज है वो शो हो, और मैसेज क्या है, हेलो। स्नैक बार हमेशा नीचे से आता है। जैसे मैं बटन पे क्लिक किया, नीचे की तरफ यह हेलो लिखकर एक मैसेज शो हो चुका है। तो इस टाइप से हम इसका यूज़ करते हैं। अब फ्रेंड्स, ये जो डायरेक्शन है इसके अंदर तीन ऑप्शन होते हैं, एक ये और दूसरा ये और ये तीसरा। तो फ्रेंड्स, लॉन्ग के बारे में और शॉर्ट के बारे में आप जानते ही हैं पहले से। इन इंडेफिनिट के बारे में आप देख सकते हैं, इंडेफिनिट कर दिया मैंने। अब बटन पर जैसे ही क्लिक करता हूँ तो अब ये ऑटोमेटिकली बैक नहीं जाएगा। अब फ्रेंड्स, इस पर मैंने जब क्लिक किया तब ये बैक गया। तो इसके लिए डायरेक्शन का यूज़ ये होता है। तो अब फ्रेंड्स, आज की इस video में हमने सीखा है स्नैक बार के बारे में। तो thank you for watching, bye bye.